आप देख रहे हैं न्यूज हैल्ट खबरी सेहत की बीयाचियू चिकित्सा विज्ञान संस्थान में आयरुवेट संकाय के द्रवेगुण विभाग में शोधारती रहे डक्टर अभिशेक गुपता ने 41 तरह के गुट तयार की हैं द्रवेगुण विशेशग्य डक्टर अभिशेक ने बताया कि आयरुवेट में वर्नित सहिता के आधार पर तयार गुण भिन्ध भिन्ध रित्मों और प्रक्रति के अनुरूप स्वास्ते के लिए लाबकारी हैं गुण और स्वाद की द्रष्टी से इसमें अनूठे प्रियोग किये गए है ताकि बच्चे भी से चाव से खा सकी कुरोना संक्रमन काल में बढ़ों के साथ-साथ बच्चों के लिए भी लाबकारी है इसमें मिंट का प्रियोग किया गया है जिसे खाने के बाद गले को ठंड़क मिलती है गुण रोग प्रतिरों तक ताकत को बढ़ाता है हाला कि मदुमे के रोग्यों को गुण का सेवन नहीं करने की सला दी गई है जंगली भिंडी की जड़ से किया गया है साथ गुड में फैट की मात्रा नगन्ने होती है पर प्राकर्तिक रूप से कार्वोहेट्रिट की मात्रा भरपुर होती है डॉक्टर अभिशेग बताते हैं कि ये गुड केमिकल मुक्त है इसको साफ करने में रसायन का उपयोग नहीं हुआ है जंगली भिंडी के पोधे की जड़ से इसको साफ किया गया है इसलिए ये पूर्ण रूप से प्राकर्तिक है गुड की गुणवत्ता की जाच श्रीराम इंस्टिटूट अफ इंडिस्ट्रियल रिसर्च दिल्ली में हुई इसको बनाने वाली यूनिट भारतिये खाद सुरक्षा और मानक प्रादिकरण से प्रमानित है गुड उर्जा का अच्छा स्रोथ होने के साथ प्राकर्तिक मल्टी विटामिन और मल्टी मिनरल का खजाना होता है इसमें मुख्य रूप से पोटीशियम, कैल्शियम, थाइमिल, राइबोफलेबिन, नियासिन, मैगनीशियम और फास्पुरस की उचित मात्रा पाई जाती है डॉक्टर अभिशेक ने बताया कि हरितिका, पिपली, काली मिर्च, शुन्ठी, श्वेत, शाम, तिल, आमलकी, बिल, चून, सौफ, धनिया, मुलेठी, दालचीनी, गिलोई, अर्जिन पौडर, शंग, कुष्पी, ब्रामी, युक्त, गुड़ भी विशेश रूप से बना डॉक्टर अभिशेक बताते हैं कि उन्हें ये गुड़ बनाने की प्रेधना, द्रव्यकुन विभाग के विभाग अध्यक्ष प्रोफेसर के एन द्वेदी से मिली, गुड़ सीतापूर में तयार कराया गया, प्रोफेसर द्वेदी के मार्वतरक्षन में फॉर्मूला त शतावरी का गुड़ गर्ब पोशक, अर्थात, गर्बवती एवं दूद पिलाने वाली माताओं के लिए बेहद लापकारी है, प्रफला युक्त, गुड़ नेत्र जोती वर्दक, त्रदोश शामक और कब्ज नाशक है, प्रिकटू युक्त, गुड़ सर्दी खासी जु गुड़, शुशक तवचा और जोडों के दर्द में लापकारी है, तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, ये जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट करके हमें जरूर बताएगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजीगा, हम आपको आने वाले नए वीडियो के अपडेट्स मिलते रहे हैं,